हेलो फ्रेंड्स आपके अपने यूट्यूब चनल में से हमें स्वागत है दोस्तों आज का हमारो टोपीक है प्राइम फिल्ड जिसमें हम लोग आज करने वाल है उस से रिलेटेड एक थेवरम तो थेवरम एक्जाम में किस प्रकार से पूछे जाते हैं यह आज हम देख लेत होते हैं तो यह थेवरम इस प्रकार से आता है एक्जाम में दा प्राइम फिल्ड आफ ए फिल्ड एव इस आइदर आइसोमॉल्फिक टू क्यूं और टू जेड अपान पी वेर पीजे प्राइम तो इसका हम प्रूफ अब इसी थेवरम से करेंगे तो शपोस पी बीए प्र प्राइम फिल्ड आफ ए एड़ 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 इनुटी आफ एफ थेवरम के नुशार हम यह मां सकते हैं जो पी हम लोग का एक प्राइम फिल्ड है चो कंसीडर दे मैपिंग एप सर्च डैट जेट टेंस टू एफ तो हम लोग कंसीडर करेंगे एक मैपिंग कंक्शन के र न की फ़र आल एड़ लॉंग्स टू जैट वी एपजॉर्ब दैट आ हरो आप सके हम लोग एबदॉर्ब करएंगे दो कंडिशन फॉस्ट पंडिशन में हम लोग ऐडिशन की रूप में रेंगे और धुश्रा जो कंडिशन गे वो माल्टिप्लिकैसाँ के रूप में एम और एन को हम एडिशन के रुप में लिखेंगे तो function f plus n is equal to function element m plus n और उसके लिए जो हम लोग लिए है उसके unity या इसे identity elements भी बोल सकते हैं तो इस identity elements को हम इसके साथ multiply कर देंगे और यह n के लिए भी इसकी प्रकार से कर देंगे इसी प्रकार अब function को हम लोग अलग कर देंगे तो function m के लिए हो जाएगा और n के लिए हो जाएगा इसी प्रकार यह m के लिए होगा और n के लिए होगा for all mn belongs to j अब इसी प्रकार से हम इसके लिए करेंगे multiplication के लिए तो multiplication के लिए इस प्रकार से हम लोग इसे लिख सकते हैं fmn is equal to mn.e अब e के लिए भी इन दोनों के लिए करेंगे और इसी प्रकार function को फिर से हम इसमें अलग कर देंगे तो fm.fn is equal to m e n e for all mn belongs to z where f is homomorphism and kernel f is n ideal of z जहां f हम लोग का जो field है वो homomorphism होगा और kernel f होगा जो ideal होगा किस पे z पे so we can find a non-negative integer p तो हम में प्राप्त होगा एक non-negative integer prime field p such that kernel f is equal to p अब हम इस theorem को प्रुब करने के लिए दो case रखेंगे इसमें फास्ट केस में हम लोग जो प्राइम फिल्ड है उसको जीरो की इक्वाल लेके हल करेंगे और kernel f दोनों को 0 यानि की कहने के मतलब है प्राइम फिल्ड को 0 की इक्वाल रखके एक बार देखेंगे kernel f को 0 करके देखेंगे इसी प्राकास से हम लोग equal लेके चले हैं अब उसको हम लोग equal not दिखाना है तो प्राइम फिल्ड f not equal to 0 and kernel f not equal to 0 तो ये दोनों case को हम लोग यानि प्रूफ करते हैं तो ये theorem हम लोग का प्रूफ हो जाएगा case first p is equal to 0 and kernel f is equal to 0 अब इसे प्रूफ करने के लिए हम लोग अब इसी के नुसार बनाएंगे इसको तो if p is equal to 0 then by equivalence characteristic of f is 0 तो यदि हम p को हम is equal to 0 रखते हैं प्राइम फिल्डल जो p है उसको हम 0 के equal रखते हैं तब इसे हम लोग दिखा देंगे कि यह वो क्या है हम लोग का one one होगा so embedding of z into f suppose embedding a mapping अब हम इसके लिए फिस एक mapping लेंगे f stars tune tends to f इसके लिए एक हम mapping फिस लेंगे जो की star note कर रहा है कि यह एक फिल्ड है so by definition अब हम definition से इसके इस प्रकार से हम इसे लिखेंगे जैसे हम उसमें addition करके लिखे थे m और n को उसी प्रकार अब हम इसके लिए क्या करेंगे m और n को dividing के form में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे इसको f star m upon n is equal to function fm upon function fn और अब इसकी equal हम लोग क्या लिए है जैसे जब पहले हल किये थे उस time m e लिखे थे addition के रुप में उसी प्रकार से अब हम उसके साब e लिख देंगे जो लिखे थे उसमें और n के लिए भी वेसी कर देंगे तो e e हम लोग को cancel out हो जाएगा और जो बचेगा हम लोग का elements m by n यह हम लोग का फिर बचता है for m upon n dot r upon s belongs to q then और यह dot के लिए हो गया जो की belong कर रहे किसमें q के लिए अब इसको हम लोग addition के रुप में फिर से write करेंगे तो f star m upon n plus r upon s is equal to f star अब इसका हम लोग multiply कर देंगे m s हो जाएगा n r upon n s और इसी प्रकार से अब इसको आगे हल करेंगे फिर से तो यह हो जाएगा f m s plus n r और f n s यानि कि जो हम लोग एप म फिल्ड f star को अब हम अलग अलग function के दो में लिखेंगे तो इस प्रकार से लिखेंगे और आगे आप इन दोनों के लिए फिस इसको अलग कर देंगे function fm लिख देंगे function fs लिख देंगे और इसी प्रकार इसके लिए भी function fn और f और और इसी प्रकार नीचे के लिए भी लिख देंगे हर के लिए fn और fs अब जैसे हम उसमें प्राइम फिल्ड बनाने के लिए यह थे दो फंक्शन के लिए f start उसी प्रकार अब इसको अलग कर देंगे इन दोनों के लिए fm और fn के लिए एक अलग्स और f r upon fs के लिए लग्सी अब हम लोग का जो प्राइम फिल्ड है फिस्टार से डिनोट कर रहे है तो यह दोनों के लिए हम f star लिए देंगे और m by n plus f star r by s and f star m upon n dot r upon s जैसे उसमें हम addition के लिए लिखे थे उसी बात फिर multiplication के लिए लिखे थे उसी प्रकार addition कहो गया तो अब इसके multiplication के लिए भी से similar लिखेंगे तो यह इतना हो जाएगा और इसका फिर से इन दोनों का multiply हो जाएगा तो mr और n के साथ s का तो ns और यह फिल्ड के लिए हैं तो यह function हम लोग इसके लिए अलग-अलग कर देंगे fmr upon f ns और अब इन दोनों के लिए फिर से हम इसको क्या कर देंगे अलग-अलग कर देंगे तो क्या हो जाएगा यह fm और fr upon fn.fs अगे फिर से इसे solve करेंगे तो हम इसे write कर देंगे f star m upon n और f star r upon s so hence हम यह माग सकते हैं जो की f star आप हम लोगा हो में बार्फिसम है क्यों क्योंकि हम यहां दिखा दिए कि जो f star m by n और addition दोनों के लिए one one mapping आ रहा है तो हम इसे write कर देंगे thus f star is a homomorphism so also kernel f is equal to zero then kernel f is equal to zero या f star और kernel f दोनों क्या होगा हम लोग का zero so because m by n belongs to q तब f star भी क्या होगा हम लोग का zero होगा m by n के लिए और इसका जो value हम लोग वहां रखे थे addition में तो यह हो जाएगा m e upon n e is equal to zero इस प्रकार यदि हम m e is equal to zero रखेंगे तब हम लोग का totaling m जो हम लोग का क्या हो जाएगा zero हो जाएगा इस प्रकार से थास f is 11 हम इस theorem में apply करेंगे fundamental theorem of homomorphism तो इसमें हम जो इसे प्रकार से अब हम सेकेंड केस को भी करेंगे सेकेंड अब हम उसमें पी को equal लिये थे 0 के और करनल f को हम लोग 0 लिये थे अब इसमें हम लोग p not equal 0 रखेंगे जहां p is greater than r equal होगा 0 का और p is equal to 1 होगा इस प्रकार से हम आगे लिखेंगे इसमें यदि p not equal to 0 है और तब p greater होगा किसे 0 से और p is equal to 1 so we have we have 1 is equal to 0 and is equal to 0 एं contradiction अब इसमें हम लोग को contradiction होगा so hence p is greater than 1 अब हम यदि हम p को greater than रखकर 0 के लिये रखेंगे तब यह possible नहीं है इसलिए हम अब p को क्या करेंगे greater रखेंगे 1 से so we claim that p is a prime number सब हम claim करेंगे कि जो p है हम लोग का prime number है suppose p is equal to a b अब हम suppose करेंगे इनके लिए दो elements prime field के लिए दो element हम लोग का कॉन सा है a और b है so p is equal to 1 is less than a and b is less than p so then f p is equal to 0 is equal to p e is equal to a b e अब e को न दो के लिए बाण देंगे तो a e and b e अब a e is equal to 0 रखेंगे and b e is equal to 0 रखेंगे इस प्रकार से f function a is equal to 0 and function b is equal to 0 अब function अब इसमें 0 हो रहा है तो जाइर से बात है आप kernel भी हम इसका क्या होगा 0 होगा so a belongs to kernel f and b belongs to kernel f for all a belongs to p and b belongs to p क्योंकि a और b दो elements जो है जो इसमें बिलांग कर रहा है prime field p पर तब इसे exist करेगा तो अलक्स जो element लिए थे हम उसमें mm तो अब हम इसमें एक ही element लेंगे जिसका दो होंगे जैसे m1 और m2 जो किसमें बिलांग करेगा z में so such that a belongs to m1 p and b belongs to m2 p implies that p upon a और p upon b but जो a और b है वों लेजन हुआ किस से p से तो यह b is greater than p p is a prime number जहां p हम लोग का है prime number है so इस प्रकार आप हम इसमें भी apply करेंगे fundamental theorem of homomorphism ring अब हम उसमे fundamental theorem of homomorphism अब हम इसमें ring के लिए apply करेंगे so hence z upon p isomorphy i m function f is equal to p इस प्रकार आश्रे हम इसका second case भी प्रूफ कर सकते हैं तो यह दोनों case यदि हम लोग का प्रूफ होता है तो हम इस theorem को प्रूफ कर सकते हैं दोस्तों यदि वीडियो अच्छे लेगे तो प्लीज लाइक subscribe and support my channel mhc है so thank you for watching